Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning all of you. मैं आपका हमारे चैनल Kautilya Study Zone में स्वागत करता हूं। हमने जो HARYANA GENERAL KNOWLEDGE की एक टेस्ट सीरीज शुरू की थी, उसमें आज हम टेस्ट सीरीज नंबर 4 डिस्कस करेंगे और इसके अंदर हम ऐसे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और जिनके आपके आने वाले एग्जाम में भी आने की उम्मीद है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि हरियाणा के किस प्रसिद्ध मेले में सरोवर में स्नान तथा पितरों की शुद्धि के लिए पिंडदान जैसे बड़े-बड़े अनुष्ठान किए जाते हैं। कौन से मेले में? पेहवा मेले में। यह हमने पिछली सीरीज में भी डिस्कस किया था। पेहवा में जो मेला लगेगा उसके सरोवरों में स्नान तथा पितरों की शुद्धि के लिए पिंडदान जैसे बड़े-बड़े अनुष्ठान किए जाते हैं। कैथल के फरल गांव में, कैथल के फरल गांव में किस मेले का आयोजन किया जाता है? फल्गु का मेला, पेहवा मेला, शीतला माता मेला या उपरोक्त सभी? तो इसका आंसर क्या होगा? फल्गु का मेला। तो कैथल के फरल गांव में इसका मेला भरता है फल्गु का मेला। फिर देखिए, नारनौल में स्थित चामुंडा देवी के मंदिर का निर्माण व जीर्णोद्धार किसने करवाया था? तो ऑप्शन है आपके सरदार मंगल रघुनाथ जी ने, हर्षवर्धन ने, राजा नूरकर्ण ने, शंकराचार्य ने। तो आंसर क्या हो जाएगा? राजा नूरकर्ण ने। नूरकर्ण ने क्या किया था? चामुंडा देवी के जो मंदिर का निर्माण व जीर्णोद्धार करवाया था, जो कहाँ पर है? नारनौल में। देवी तालाब के शिव मंदिर का निर्माण, देवी तालाब के शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया? सरदार मंगल रघुनाथ जी ने। हरियाणा में वह धार्मिक स्थान जहाँ सूर्य ग्रहण के अवसर पर लाखों यात्री स्नान में धर्मानुष्ठान करते हैं, ये क्या करते हैं? कुरुक्षेत्र में स्थित धार्मिक स्थानों पर। हरियाणा में लोकगीत किस अवसर पर गाए जाते हैं? तो लोकगीत किस अवसर पर गाए जाते हैं? कोई पर्व या त्योहार हो, तीर्थव्रत हो, जन्म, विवाह, सावन व फागुन, इन सब में, इन सब में क्या किए जाते हैं? हमारे हरियाणा में लोकगीत गाए जाते हैं। हरियाणा के किस लोक नृत्य को चांदनी रात में खुले मैदान में, चांदनी रात में खुले मैदान में किया जाता है? तो किसको किया जाता है? धमाल को। और धमाल क्या है? Oldest dance of Haryana since Mahabharat. Mahabharat काल से ही ओल्डेस्ट डांस, सबसे पुराना डांस है किसका? हरियाणा का। कौन? धमाल। हरियाणा में धमाल लोक नृत्य किस क्षेत्र में किया जाता है? किस क्षेत्र में किया जाता है? झज्जर व महेंद्रगढ़ क्षेत्र में। हरियाणा में मंजीरा लोक नृत्य किस क्षेत्र में किया जाता है? तो मंजीरा कहाँ किया जाता है? मेवात क्षेत्र में।
मंजीरा लोक नृत्य में क्या बजाया जाता है? क्या बजाया जाता है? डफ, मंजीरा, नगाड़े, सभी, ये सारे के सारे बजाए जाते हैं। उसके बाद हम बात करें निम्न में से कौन सा लोक नृत्य बांगर क्षेत्र में किया जाता है? तो बांगर क्षेत्र में कौन सा नृत्य किया जाता है? लूर। हरियाणा में कौन सा लोक नृत्य मुख्य रूप से शादी के अवसरों पर किया जाता है? शादी के टाइम पे कौन सा किया जाता है? घोड़ा लोक नृत्य। हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में ज्योतिसर सरोवर तीर्थ क्यों प्रसिद्ध है? तो ज्योतिसर तीर्थ क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था। हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में स्थित है प्रसिद्ध सर्वेश्वर महादेव मंदिर, ज्योतिसर सरोवर तीर्थ। तो ये दोनों प्रसिद्ध सर्वेश्वर महादेव मंदिर और ज्योतिसर सरोवर तीर्थ, ये दोनों के दोनों कहाँ है? कुरुक्षेत्र में। तो ऑप्शन नंबर थर्ड, दोनों स्थान कुरुक्षेत्र में स्थित है। कुरुक्षेत्र का प्रसिद्ध सर्वेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो मंदिर का निर्माण किसने करवाया? बाबा प्रणवनाथ ने। स्थानेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया? पुष्यभूति राजा ने। गुड़गांव में माता शीतला देवी मंदिर का निर्माण कब करवाया गया? 1650 ईस्वी में। निम्न में से किस स्थान पर मनोकामना पूरी होने पर घड़ी चढ़ाई जाती है? घड़ी कहाँ पर चढ़ाई जाती है? पीर नोकजा की मजार पर। हरियाणा का वह शहर जो विश्व मानचित्र में धान का कटोरा वह हरियाणा का पेरिस, तो ये कौन है? करनाल। करनाल को क्या कहा जाता है? धान का कटोरा और हरियाणा का पेरिस। भक्त कवि सूरदास का जन्म सीही गांव में हुआ था। सूरदास का जन्म कहाँ हुआ था? एक तो आपको ये ध्यान रखना कि सीही गांव में, और सीही गांव हरियाणा के जिले में, तो ये है फरीदाबाद जिले में। जागीरदार शाह कुल खान ने जल महल नामक ऐतिहासिक स्मारक का निर्माण कहाँ करवाया? तो नारनौल में। और अगर सीधा पूछ ले कि जल महल कहाँ पर है तो नारनौल में। हरियाणा पर कुतुबुद्दीन ऐबक का आधिपत्य कब हुआ? कुतुबुद्दीन ऐबक का आधिपत्य यानी कुतुबुद्दीन के कब्जे में हरियाणा कब आया? तो 1206 ईस्वी में। रजिया बेगम का कत्ल कहाँ हुआ? कैथल में 1240 ईस्वी में, और यहीं पर ही रजिया बेगम की कब्र बनी हुई है। हरियाणा में बलबन का राज्य कब से कब तक रहा? 1266 से 1287 ईस्वी तक। खिलजी वंश का आगमन कब हुआ? 1290 ईस्वी में। अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल कब से कब तक रहा? तो 1296 से 1316 ईस्वी तक। तैमूर ने आक्रमण कब किया? तो तैमूर ने आक्रमण किया था 1398 ईस्वी में। पानीपत का पहला युद्ध कब हुआ? पानीपत में तीन युद्ध हुए, जिसमें पहला युद्ध 1526 ईस्वी में, दूसरा पंद्रह सौ।
छप्पन ईस्वी में और तीसरा सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। ये पानीपत में तीन युद्ध हुए। पानीपत का पहला युद्ध किस किस के बीच हुआ? पानीपत का पहला युद्ध हुआ इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में, कब? पंद्रह सौ छब्बीस में। तो पानीपत के प्रथम युद्ध में किसकी विजय हुई? बाबर की। बाबर का शासनकाल कब से कब तक रहा? पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी से पंद्रह सौ तीस ईस्वी तक। मोहन सिंह भंडार ने बाबर के खिलाफ विद्रोह कब किया? पंद्रह सौ तीस ईस्वी में। शेरशाह सूरी ने हुमायूं से राज्य कब छीना? तो हुमायूं से राज्य शेरशाह शेरशाह सूरी ने कब छीन लिया था? पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। शेरशाह सूरी की मृत्यु कब हुई? पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी में। शेरशाह का बचपन हरियाणा के किस जिले में बीता है? तो महेंद्रगढ़ में। इसके बाद हम बात करते हैं शेरशाह सूरी के दादा इब्राहिम सूर का मकबरा कहाँ पर है? नारनौल में। पानीपत का दूसरा युद्ध ये हम डिस्कस कर चुके हैं पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। और दूसरा युद्ध किस किस के बीच में हुआ? हेमू और अकबर के बीच में, जिसमें किसकी जीत हुई? अकबर की जीत हुई। किसकी विजय हुई थी? अकबर की। और अकबर की मृत्यु कब हुई? सोलह सौ पाँच ईस्वी में। उसके बाद हम बात करते हैं हिसार में कांग्रेस की शाखा कब शुरू हुई? कांग्रेस की शाखा अठारह सौ सतासी ईस्वी में। रोहतक में कांग्रेस की शाखा कब शुरू की गई? अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। लाला लाजपत राय हिसार से लाहौर कब गए? हिसार से लाहौर कब गए? अठारह सौ बानवे ईस्वी में। पंजाब विधानसभा के चुनाव कब हुए? तो पंजाब विधानसभा के चुनाव उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। हरियाणा पूर्वी पंजाब का हिस्सा कब बना? उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। उसके बाद हम बात करते हैं पंजाबी सूबे की मांग की प्रतिक्रिया में अलग हरियाणा की मांग कब शुरू हुई? तो अलग हरियाणा की मांग शुरू कब की गई? उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। सच्चर फार्मूला कब लागू किया गया? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। क्षेत्रीय फार्मूला कब लागू किया गया? ये लागू किया गया उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। हरियाणा अलग राज्य कब बना? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को। और जब अलग राज्य बना तो हरियाणा का पहला मुख्यमंत्री कौन बना? पंडित भगवत दयाल शर्मा। तो आज हमने स्टेट सीरीज नंबर फोर डिस्कस किए, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी वन से टू हंड्रेड तक डिस्कस किए। आज के लिए इतना ही। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल Kautilya Study Zone को ज्वाइन करें। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.